Hello traders, welcome back to my channel. और आज इस वीडियो पे हम लोग बात करने वाले हैं Risk Management के रिगार्डिंग, क्योंकि हम लोगों ने पिछले वीडियो पे सीखा था कि मेरा जो टेलीग्राम चैनल है, मैं आपको एक बार के लिए अपना टेलीग्राम चैनल भी दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए, जो मेरा ये टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे मैं सिर्फ इक्विटी रिगार्डिंग जो है अपना रिसर्च शेयर करते रहता हूँ आप लोगों के साथ। जो जो भी लोग हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन किए हैं तो उनको ये जो है टोटली मिल गया होगा। और दूसरी बात जो है, अगर आप डीमैट अकाउंट खोल रहे हो तो आपको ये सारी चीज़ें भी मिलेगी, ठीक है। इसका लिंक जो है आपका मेल में जाएगा। माइंडसेट साइकोलॉजी से रिगार्डिंग बुक्स है, स्टडी मटेरियल्स है जो टेक्निकल एनालिसिस कहते हैं, और लर्निंग वीडियोस भी है मैं साथ में। और हाँ, तो ये जो है Risk Management, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, जो कि उन्हीं लोगों को मिलेगा जो हमारे अंडर पे डीमैट अकाउंट ओपन करेंगे। डीमैट अकाउंट ओपन करने के लिए हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे जाना पड़ेगा, वहाँ पे आपको ये धन का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जो है आगे प्रोसीड कर सकते हो। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसका कोई भी चार्जेस नहीं है। और हाँ दोस्तों, याद रखिएगा, हम लोग जो टेलीग्राम ग्रुप है ये सिर्फ हंड्रेड मेंबर्स तक के लिए ही लिमिटेड रहेगा, तो आपने अभी तक नहीं किया है तो जल्दी से ओपन कर ले और यहाँ पे ज्वाइन हो जाइए। और एक्यूरेसी का तो बात ही आप देख सकते हैं, हम लोग का वीडियो अगर आप रेगुलरली देखते हो तो यहाँ पे एक्यूरेसी बहुत ही अच्छा गया है। तो चलिए अभी हम लोग इस वीडियो को और आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं कि आज का जो Risk Management वाला फैक्टर है उस पर कैसे हम लोग काम कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको लेके चलना चाहता हूँ कि जो अगर आप यहाँ पे यहाँ पे आप इसको एडिट कर सकते हो। अगर आपके पास एक लाख कैपिटल नहीं है, आप इसको एडिट करके फिफ्टी थाउजेंड भी इसको कर सकते हो। सेम चीज़ यहाँ पे भी अवेलेबल हो सकता है। अब यहाँ पे देखिए, रिस्क पर ट्रेड जो है मैंने इसको ज़ीरो पॉइंट टू फाइव इसको सेट करके रखा है। आप इसको चाहें तो ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो भी सेट कर सकते हो। यहाँ पे जस्ट इसको डबल क्लिक करके आप इसको भी एडिट कर सकते हो। बट मैं मानता हूँ कि अगर आप यहाँ पे ट्रेडिंग सीखने आए हो तो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव ही बहुत ही अच्छा जो है रिस्क पर ट्रेड है। यहाँ पे अगर एक लाख के हिसाब से अगर आप पर रिस्क पर ट्रेड आप लॉस करना चाह रहे हो तो यहाँ पे आपका मैक्सिमम जो है टू फिफ्टी रुपीज़ लॉस होगा और मैक्सिमम प्रॉफिट फाइव हंड्रेड रुपीज़ होगा वन इस टू टू के हिसाब से। बट हमारा जो ट्रेड सेटअप है वो more than one is to two दे ही देता है। तो चलिए हम आगे चलते हैं और यहाँ पे बात करेंगे जो entry stop loss target one two three जो मैं यहाँ पे लिखा हुआ हूँ, ये बस एक डेमो पर्पस के लिए लिखा हूँ ताकि आपको जो है इजीली समझ में आए जो आपका एंट्री और स्टॉप लॉस के बीच में जो डिफरेंस है वो यहाँ पे आपका ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो जाएगा। उसके हिसाब से आपने जो यहाँ पे रिस्क पर ट्रेड यहाँ पे आपने सेट किया है उसके हिसाब से आपको नंबर ऑफ शेयर्स भी दिखाई देंगे कि आपको ये Risk Management एडवाइज़र आपको कह रहा है कि आप ये जो एंट्री और स्टॉप लॉस आपको जो मेंशन किया गया है उसके मुताबिक आप सिर्फ इतना ही क्वांटिटी ले सकते हो, इतना आपको अलाउ है क्वांटिटी लेने के लिए। उससे ज़्यादा यानी कि एक सौ तीस, 140 क्वांटिटी ये आपको नहीं लेना चाहिए। ये सजेस्ट कर रहा है क्लियरली कि आप 125 क्वांटिटी ही लो अपना कैपिटल और रिस्क पर ट्रेड के हिसाब से। तो अगर आप इतना क्वांटिटी लेते हो तो इसका मतलब आपका ओवरऑल लॉस जो है यहाँ पे मैक्सिमम टू फिफ्टी रुपीज़ लॉस होगा। अगर वन इस टू टू के हिसाब से आपका प्रॉफिट होगा तो ये आपका फाइव हंड्रेड रुपीज़ प्रॉफिट होगा। तो इस तरीके का जो है Risk Management आप फॉलो कर, करोगे तो डेफिनेटली जो है आपका यहाँ पे अच्छा पैसा बन के आएगा। तो यहाँ पे मैं क्यों इतना आपको फोर्स कर रहा हूँ Risk Management फॉलो करने के लिए, क्योंकि देखिए यहाँ पे क्या होता है ना कि अगर आप Risk Management फॉलो नहीं करते हो तो यहाँ पे आपका देखिए क्या होता है। सपोज़ मान लीजिए मैंने सेल का ही एग्जांपल पकड़ लिया है, अभी सेल का प्राइस चल रहा है सेवेंटी सेवन और यहाँ पे मैं आपको भारती एयरटेल का मैं एग्जांपल दे देता हूँ, भारती एयरटेल का एग्जांपल दे देता हूँ, इसका है सेवन नाइन्टी सेवन के आसपास प्राइस चल रहा है। अभी देखिए कुछ लोग यहाँ पे क्या गलती करते हैं, जो सेल होता है अभी आप देख पा रहे हो इसका सेवेंटी सेवन रुपीज़ चल रहा है, कुछ लोग इसका जो है ज़्यादा क्वांटिटी बाय करेंगे, जैसे कि मान लीजिए, अ, तीन सौ शेयर्स बाय कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि ये जो है उनको प्राइस कम लग रहा है, इस हिसाब से वो तीन सौ शेयर ये रैंडमली वो सिलेक्ट करते हैं, कोई भी बिना रिसर्च किए, बिना कोई एजम्पशन किए, कुछ भी नहीं, ये बस उन्होंने जो है एक, अ, राउंड फिगर अपना एजम्पशन ले लिया, थ्री हंड्रेड शेयर्स में हम लोग बाय करेंगे। और यहाँ पे क्या होता है, भारती एयरटेल जो है यहाँ पे सेवन नाइन्टी सेवन है, तो वो क्या करते हैं कि मैं चलो यहाँ पे सेवन नाइन्टी सेवन का यहाँ पे मैं, मैं ज़्यादा से ज़्यादा दस शेयर ले लेता हूँ, या फिर मैं यहाँ पे क्या करूँगा हंड्रेड शेयर्स ले लेता हूँ, कुछ इस तरीके का अपना मनमर्जी जो है यहाँ पे क्वांटिटी डिसाइड करते हैं। लेकिन यहाँ पे होता क्या है कि मान लीजिए आपने यहाँ पे सेल पे जो है प्रॉफिट किया, ठीक है, प्रॉफिट किया सेल में और यहाँ पे आपने लॉस किया, तब तो ठीक है, आपने मतलब कह सकते हैं कि यहाँ पे आपका जो है बच गए, आपका प्रॉफिट हो गया। लेकिन इसका अगर उल्टा मान लीजिए भारती एयरटेल में आपका प्रॉफिट हुआ, क्योंकि आपने बहुत ही कम क्वांटिटी लिया था तो प्रॉफिट ही हुआ, चलो ठीक है मान लेते हैं आपका टारगेट भी हिट हुआ। लेकिन अगर आप सेल में हो और आपका अगर यहाँ पे एसएल होता है तो ये आपका बहुत बड़ा लॉस बना के देगा। यहाँ पे जो है Risk Management आपको काफ़ी हेल्प करेगा, इसीलिए मैं आपको बहुत ज़्यादा प्रेशर कर रहा हूँ Risk Management फॉलो करने के लिए। I hope आप ये चीज़ को बहुत ही ईजीली समझ गए होंगे कि यहाँ पे क्या है क्या नहीं है, ठीक है। अब आते हैं मेन जो है, जो, अ, लोगों को पसंद नहीं है सुनना, बट मैं आपको वो चीज़ मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। देखिए लोग जो है अभी निफ्टी और बैंक निफ्टी में ज़्यादा ट्रेड करना पसंद करते हैं, चाहे वो ओटीएम क्यों ना हो, यानी कि आउट द मनी, यानी कि बहुत दूर फार आउट द मनी, वो यहाँ पे बाय करने के लिए रेडी हैं और यहाँ पे लॉस करने के लिए भी रेडी हैं। बट यहाँ पे अगर मैं उनको गलती से कह दूँ कि आप इक्विटी से स्टार्ट करो तो वो जो है कहते हैं कि नहीं, इक्विटी से पैसा जो है यहाँ पे नहीं बनता है, सिर्फ ऑप्शंस पे जो है कम कैपिटल से बहुत ही अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट बनता है। तो देखिए दोस्तों, ये एक मिथ है, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है कि इक्विटी में पैसा नहीं बनता है, सिर्फ ऑप्शन में ही बनता है। यहाँ पे सिर्फ आपका मेन मैटर करता है साइकोलॉजी से रिगार्डिंग। तो चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए कुछ लोगों ने उस तरीके का जो है फॉलो करते हैं, तो आपको यहाँ पे यही चीज़ करना है कि प्रॉपर Risk Management फॉलो करना है और यहाँ पे ऑप्शंस को छोड़ के ना यहाँ पे आपको जो है इक्विटी पे फोकस करना है, क्योंकि आपको यहाँ पे Risk Management हेल्प कर रहा है। ऑप्शन पे आपको कुछ वहाँ पे Risk Management फॉलो नहीं कर रहा है, इक्विटी में आपको Risk Management फॉलो कर रहा है। यहाँ पे बस आपका कैपिटल लग रहा है, कैपिटल लगते ही तो, लेकिन मेन चीज़ होता है कि यहाँ पे आपको आरओआई देखना है, ना कि डेली प्रॉफिट देखना है। आरओआई से मेरा मतलब है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। अगर आपको इसका फॉर्मूला पता है तो यहाँ पे क्या होता है कि आपका जो भी इनकम आता है, जो भी आपका इनकम आता है, इनकम के नीचे आपने जो भी इन्वेस्ट किया होता है और उसका जो है इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आपको इसी एग्जांपल पे लेके चलता हूँ कि आपका इनकम यानी कि आपने जो है एक महीने में आपने दस ट्रेड किया, ओके, आपने दस ट्रेड किया, इसका मतलब आपने जो है फाइव हंड्रेड रुपीज़ प्रॉफिट किया टेन ट्रेड करके। यहाँ पे मैं ब्रोकरेज वगैरह मैं नहीं जोड़ रहा हूँ, वो एक अलग चीज़ है। तो यहाँ पे अगर आप कर रहे हो पाँच दस ट्रेड किए और दस के ट्रेड पे आपने जो है यहाँ पे फाइव थाउजेंड रुपीज़ जो है यहाँ पे इनकम किया, ये क्या है, इनकम है। तो आपने यहाँ पे फाइव थाउजेंड रुपीज़ इनकम किया। कितना इन्वेस्टमेंट आपने किया था, एक लाख आपने इन्वेस्टमेंट किया था। तो मैं यहाँ पे एक लाख लिख रहा हूँ और इंटू हंड्रेड। तो ये देखिए, अगर आप मैथ्स के स्टूडेंट हो तो आप इसको इस तरीके का कैंसिल भी कर सकते हो, दो, लास्ट में बचा आपका फाइव परसेंट रिटर्न। यानी कि यहाँ पे आपको जो एक लाख कैपिटल है, एक लाख में आपको यहाँ पे फाइव परसेंट जो है रिटर्न मिल रहा है, वो भी देखिए ज़ीरो पॉइंट टू फाइव के परसेंट, इतना कम ट्रेड, मतलब जो है यह रिस्क परसेंट पर ट्रेड है, इतना कम होने के बाद भी आपको फाइव परसेंट रिटर्न मिल रहा है, वो भी मैं आपको बता दूं पर मंथ, ठीक है, पर मंथ आपको यहाँ पे फाइव परसेंट रिटर्न मिल रहा है। बट अगर आप बैंक वगैरह में आप देखो तो मैं आपको यहाँ पे दिखा भी दे रहा हूँ, ठीक है, बैंक वगैरह एस बी आई बैंक ही पकड़ लेते हैं। एस बी आई बैंक में आप देखिए, अगर आप एक साल के अगर आप रखोगे एफ डी तो यहाँ पे देखिए सिक्स पॉइंट अभी जो है कि हाल फिलहाल में ये इंक्रीज़ हुआ है, कल ही ये इंक्रीज़ हुआ है ट्वेंटी टू को, with, with effect from twenty two October two thousand ट्वेल्व, ठीक है, I mean two thousand twenty two. तो यहाँ पे देखिए आप देख सकते हो यहाँ पे 6.15 के परसेंट जो है पर एनम, यहाँ पे आप देख सकते हो परसेंटेज पर एनम, यानी कि एक साल में आपको 6% तक की आपको मिल रहा है। बट मैं यहाँ पे आपको वो चीज़ नहीं बता रहा हूँ, मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ 5%, ठीक है। आपका जो कैपिटल है एक लाख, एक लाख का 5% आपको यहाँ पे रिटर्न मिल रहा है 5000 पर मंथ। क्या खराबी है मुझे आप बताइए। अगर आप इस वे में देख रहे हैं तो क्या खराबी है। धीरे धीरे जब आपका और कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा तो आप इसको 0.25 से 0.50 पे उतर जाओगे, तो आपका जो 5000 इनकम आ रहा है ये आ जाएगा अभी जो है 10,000 आ जाएगा, क्योंकि आप 10% रिटर्न कमा रहे हो अपना जो कैपिटल के हिसाब से। अगर आप और एक्यूरेसी देखिए 0.25 तो यहाँ पे बहुत मैंने कम पकड़ा है, वो भी एक्यूरेसी 50-60 के आसपास अगर एक्यूरेसी है तब भी आप प्रॉफिटेबल रहोगे, ऐसा नहीं कि आप लॉस में चले जाओगे, ठीक है। बट हाँ, अगर आप मोर देन 60 से यानी कि 70 80 तो आप तो डेफिनेटली प्रॉफिट करोगे ही करोगे। यहाँ पे 0.50% देखिए ये ना कभी इंक्रीज़ नहीं होता है, ठीक है, हमेशा ये मतलब सॉरी मतलब उल्टा बोल दिया, कभी ये कभी डिक्रीज़ नहीं होता है, ये हमेशा इंक्रीज़ होता है, क्योंकि आपका एक्यूरेसी भी तो बढ़ रहा है ना। जब आपका एक्यूरेसी बढ़ रहा है तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं आपका जो रिस्क एपेटाइट है वो भी इंक्रीज़ हो रहा है, इसका मतलब कि आपके अंदर और कॉन्फिडेंस आ रहा है ट्रेड लेने का। तो इस तरीके का जो है यहाँ पे ये Risk Management आपको हेल्प करता है, ठीक है। तो चलिए हम लोग कल जो है हम लोग बात किए थे जिस तरीके का, हम लोग वही बात करते हैं कि यहाँ पे जो है क्या हम लोग को कैसे प्लान करना है। तो देखिए A P limit, A P L L T D, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे आपको बोला था 524.0 पे आपको एंट्री लेना है, स्टॉप लॉस होगा 496.40 और हमारा 552.80 के आसपास हमारा टारगेट, सेकंड टारगेट होगा 581.00। अब चलते हैं यहाँ पे देखते हैं कि कैसे हम लोग यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे 1 लाख कैपिटल है, 0.25% आप ट्रेड मतलब रिस्क पर ट्रेड लेना चाहते हो। यहाँ पे देखिए मैं सिंपली यहाँ पे टाइप कर देता हूँ 524.60 और हमारा जो स्टॉप लॉस होगा 496.40। उसके बाद आप देख सकते हो ये ऑटोमेटिकली हमें बोल रहा है नंबर ऑफ शेयर्स जो है आप 8.87 ही आप ले सकते हो। तो हम इसको जो है राउंड फिगर कर लेते हैं, हम इसको 9 शेयर्स ले लेते हैं, ठीक है। 9 शेयर्स लेंगे, 9 शेयर्स के हिसाब से हमें जो है ओवरऑल जो है लॉस दिखाएगा 250 और मैक्सिमम प्रॉफिट होगा 500, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, मार्जिनल ट्रेडिंग पे कभी भी जो है इसको मत कीजिएगा। हमेशा अपना जो है फुल कैपिटल जो कि होता है इन्वेस्टिंग या कहते हैं सी एन सी जो कैश एंड कैरी होते हैं, ठीक है, आप पूरा अपना पैसा वहाँ पे डाल के ही ट्रेड करो। क्योंकि क्या होता है ना कि कभी-कभी हमारा टारगेट जो है अचीव होने में हो सकता है जब आ, एक, मतलब एक एक्सपायरी के टाइम आ रहा होगा कि मंथ का एंड पे टाइम आ रहा होगा, तो वो जो ब्रोकर होते हैं वो अपना जो है पैसा वापस ले लेते हैं, तो आपको जो है फुल पैसा उन उनको देना पड़ता है। तो मैं सेफ साइड के लिए आपको कहना चाहता हूँ कि आप पहले से ही फुल पैसा अरेंज करके रखो। ये आपका एक लाख जो है ऑलरेडी एक फिक्स डिपॉजिट जैसा ही रख लो वहाँ पे, तो आपके लिए काफ़ी बेटर रहेगा। तो आप आई होप तो ये सब आपने जो है सीख लिया होगा, देख लिया होगा कि कैसे काम करता है Risk Management, ठीक है। अगर कुछ भी इशू होता है, डाउट होता है, तो आप मुझे इस वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो, तो मैं डेफिनेटली उसका रिप्लाई करने का कोशिश करूँगा। Thank you so much video को देखने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Good bye, take care.